इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ flipkart में न्यू address kaise dale. अगर आप flipkart में एक नया address को डालना चाहते हैं और आप चाहते हैं हम जो भी सामान ऑर्डर करें ना वो डायरेक्ट मेरे घर पे आ जाए, किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम ना आए, तो मैं आपको बिल्कुल सही तरीका बताऊँगा address डालने का कि आप कैसे address डाल सकते हैं। इस वीडियो को आप एंड तक देखना। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो flipkart पर न्यू address को फिलअप करना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप flipkart पर न्यू address को फिलअप कर सकते हैं। flipkart पर address डालने के लिए आपको सबसे पहले अपने flipkart ऐप को खोल लेना है और यहाँ पर इस तरीके का पेज आपके सामने खुल जाता है। आप सिंपली आपको करना क्या है, आपको नीचे में अकाउंट वाला एक बटन यहाँ पर मिलेगा, तो सिंपली इस अकाउंट वाले बटन पे क्लिक करना है। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करना है। Then आप लोग जैसे ही नीचे आओगे तो एक ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को मिलेगा सेव address का। तो आपको बेसिकली करना क्या है, आपको जो है सेव address वाले बटन पे क्लिक करना है। सेव address के बटन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हो तो आप लोगों के सामने जो है कुछ इस तरह का पेज मिलेगा, न्यू address डालने का ऑप्शन देगा। जैसे कि आप देखो यहाँ पर हमने अभी तक किसी भी प्रकार का address नहीं डाला हुआ है। address डालने का यहाँ पर जो है ऑप्शन दिया गया हुआ है। अब न्यू address डालने के लिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐड ए न्यू address, तो आपको बेसिकली करना है इस पे न्यू address पे आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों आप लोगों के सामने पूरा address फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर full name, phone number, pin code और यहाँ पर, अ, स्टेट, सिटी और यहाँ पर हाउस नंबर, बिल्डिंग नेम और यहाँ पर रोड एरिया कॉलोनी। तो ठीक है, मैं आपको बताऊँगा सबसे आसान तरीका, अगर आप गाँव में रहते हैं, शहर में रहते हैं तो आप किस तरीके से address को फिलअप करेंगे। सबसे पहले हम नाम पे क्लिक करेंगे, फुल नेम पे क्लिक करते हैं और जो हमारा नाम है उसे हम सबसे पहले यहाँ पर फिलअप करते हैं। फिर आता है यहाँ पर फ़ोन नंबर, ठीक है। तो फ़ोन नंबर पे हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो मेरा मोबाइल नंबर है, ताकि हम जो मोबाइल नंबर इसमें ऐड कर रहे हैं ना, आप जो है यहाँ पर दूसरे फ़ोन नंबर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्टरनेट फ़ोन नंबर इसमें ऐड करने के लिए बोला जा रहा है, तो आप दूसरे फ़ोन नंबर का भी यूज कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो डिलीवरी बॉय है वो आपको कॉल कर सके इसी नंबर पे, ताकि आप जब भी पार्सल लेकर आए तो उसी नंबर पे फ़ोन करें, ठीक है। तो वो वाला नंबर आपको यहाँ पे फिलअप करना है। नंबर को फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर पिन कोड डालने का ऑप्शन आएगा, तो सिंपली आपको इस पिन कोड पे क्लिक करें और यहाँ पर जो भी आपका एरिया का पिन कोड है वो आप यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। तो हम चलिए अपने पिन कोड को फिलअप करते हैं। पिन कोड को फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको जो है, जैसे ही आप पिन कोड को फिलअप करते हैं ना, तो आपका स्टेट और सिटी ऑटोमेटिकली ले लेगा, ठीक है। आपको यहाँ पर डालने की जरूरत नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्ट यहाँ पर जो है अपने पिन कोड के थ्रू अपना स्टेट और सिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आता है नीचे में यहाँ पर जो है बिल्डिंग नेम, हाउस नेम और यहाँ पर रोड एरिया कॉलोनी। तो देखिए यहाँ पर हाउस नंबर में क्या होता है कि अगर आप कोई शहर में कॉलोनी में रहते हैं ना, तो वहाँ पर क्या होता है कि बिल्डिंग नेम होता है, ठीक है। तो उस हिसाब से आपको डालना है। अगर आप गाँव में रहते हैं ना, तो यहाँ पर आपको अपने गांव का नाम यहाँ पे फिलअप कर देना है। जैसे कि आप किसी गांव में रहते हैं, गांव का कुछ भी नाम है तो वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो है हाउस नंबर, बिल्डिंग नंबर में जो है अपना एरिया डाल दिया है। अगर आप गांव से रहते हैं तो वहाँ का वार्ड नंबर भी होता है, तो आपको जो है जहाँ भी रहते हैं ना वहाँ का वार्ड नंबर, एरिया और यहाँ पर गांव का नाम डालना है, ठीक है। नीचे वाला में फिर भी आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको जो है यहाँ पर लैंडमार्क डालना है, ठीक है। लैंडमार्क में क्या होता है कि अगर आपके आसपास में, आपके घर के आसपास में जो है कोई फेमस दुकान है, जैसे कि कोई शॉप वगैरह है, तो उसका नाम आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है, ताकि डिलीवरी बॉय जब भी आए तो उस शॉप पर जो है आकर आपको कॉल कर सके, तो वो आपको यहाँ पर डालना है। अब देखो यहाँ पर जैसे आप लैंडमार्क डाल देते हैं तो नीचे में दो ऑप्शन मिलता है, पहला ऑप्शन है होम और दूसरा ऑप्शन है वर्क। तो अगर आप यहाँ पर जो है अपने घर का एड्रेस डालना चाहते हैं ना तो आप होम सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ऑफिस वगैरह में काम करते हैं तो वर्क को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप लोग गांव से हैं तो होम को ही सिलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। अगर आप शहर में रहते हैं तो वर्क और या फिर होम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर होम को सिलेक्ट करता हूँ। अब देखो आप लोग जैसे ही अपने एड्रेस को फिलअप कर देते हो तो आपको सेव एड्रेस का जो बटन मिलेगा, आपको सिंपली सेव एड्रेस के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। बस दोस्तों आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो एड्रेस है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाता है। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना होता है, सीधा आपको यहाँ से बैक आना होता है। अब दोस्तों आप कोई भी प्रोडक्ट को यहाँ से ऑर्डर करोगे तो दोस्तों आपने जो एड्रेस डाला होगा, जो नंबर डाला होगा, सेम उसी एड्रेस पे आपका प्रोडक्ट आ जाएगा। और दोस्तों आप इसी तरीके से अपने एड्रेस को फिलअप कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।